Hello guys, welcome back to our channel. So आज हम बनाएँगे कुछ नया, जिसके लिए मैंने यहाँ पे बेडशीट का बचा हुआ कपड़ा लिया है, जिसकी चौड़ाई है 27 इंच और लंबाई है 42 इंच। अभी हम उसी बेडशीट के दूसरे दो कपड़े कट कर लेंगे, जिसकी चौड़ाई है आठ इंच और लंबाई है ट्वेंटी सेवन इंच। अभी उस कपड़े को हमें मेन कपड़े के ऊपर कुछ इस तरीके से रखना है और ऊपर की तरफ फोल्ड कर सिलाई कर देनी है। यहाँ पे मैंने सिलाई कर दी है। अभी हम इनको बीच में से दो तरफ सिलाई करेंगे। कुछ इस तरीके से हमें सिलाई करनी है। यहाँ पे मैंने दोनों कपड़े जो है वो मेन फैब्रिक में अटैच कर दिए हैं। फिर हमें एक लेस लेनी है और उस लेस को हमें कुछ इस तरीके से डिज़ाइन की तरह रख कर सिलाई करनी है। हमारा कपड़ा जो है वो पतला है, इसके लिए अभी हम अस्तर का कपड़ा बनाएंगे, जिसके लिए मैंने यहाँ पे कपड़े की थैली जो है वो कट कर ली है। और ऐसे ही मैंने दो तीन कपड़े की थैली जो है वो कट कर एक दूसरे के साथ अटैच कर दी है। अभी हमें इस अस्तर के कपड़े को मेन फैब्रिक के साथ अटैच करना है और इस तरह से सिलाई कर देनी है। यहाँ पे मेरी सिलाई हो गई है। अभी हमें लेस लेनी है और उस लेस को कुछ इस तरीके से फोल्ड करेंगे और चारों तरफ अटैच कर देंगे। यहाँ पे मैंने चारों तरफ लेस अटैच कर दी है और ये हमारे पॉकेट भी बनकर तैयार है। और ये हमारा बहुत ही बढ़िया सा फ्रिज का कवर बनकर रेडी है। Thank you guys for watching. Like, share and subscribe.